कि आप लोग आज हम बनाने जा रहे हैं नूडल्स जिसे कहते हैं चौमी और मैंने इसके लिए त्यार किया है वह है बंदबो भी और यह सिम्ला मिर्च और यह प्याज और मेरा जो पानी है वह बोई हो चुका है अब मैं इसके अंदर बूडल्स के कुछ पीसिस में डालूँगी देखिया आप लोग मेरी यूदियो में आप लोग पंटीनी बने रहे हैं बॉइल वाटर है इसके मैं इतने डालूँगी इसमें हम हलका सा नमख डालेंगे और हलका सा हम इसके अंदर रिफाइन डालेंगे ताकि यह एक एक खीके बनेंगे दो बूट रिफाइन डालेंगे हम अब यह मेरी नूडल्स हो चुके हैं अब मैं इसको ठंडे पाने में डालके से धोंगी और मैं इसके बनाओंगी आप लोग इसमें थोड़ा सा मैंने इसमें रिफाइन डाला है ताकि यह चिपके ना यह अज़िए अलग अलग रहें मैंने इसमें डाला है डालने से यह एक में चिपके नहीं रहती है यह अलग अलग हो जाती है इस तरीके से यह है ठीक है अब इसको बनाने स्टार्ट करते हैं इसके अंदर डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे वो है प्याज वो है प्याज अब हम इसमें प्याज डालेंगे और हम जोड़ा से इसको ब्रावन से हलका हलका से करेंगे अब हम इसमें पत्ता को भी डालेंगे और हम अपनी शिल्ला मिर्ची डालेंगे और उसे हम अच्छी तरीके से हलका सा पताएंगे जिनारेंगे अब हम जोड़ा सा यह पाप चुका है अब हम जो इसके में डालेंगे वो है मसाली हमारे पाथ है यह मसाला है इसका नाम क्या है चौमिल मसाला गया अब हम एक टाप यह मसाला डालेंगे जिनारेंगे जिनारेंगे आँ अब फोड़ा बशाल हुए जिनाप अब इसमें डाला वे नूदर शाना इसमें कि अपने अब जो हम इसमें डालने वाले हैं वह हमारा सिर्का बिनेगर डालेंगे इसमें खोड़ा सा और हम डालेंगे यह जो है चौमिन का कलर होता है यह आप इसमें डालेंगे इससे कलर बहुत अच्छा आता है और इसमें नमक डालेंगे स्वादन सार मेरे बच्चे मिर्ची खाते हैं इसलिए मैं इसमें नमक ने डालेंगे रहां मैंने बिंफकि मैंने मरे पास यहा है चट्नी मैं अपने लिए अलग से लुगी में डालेंगे में में इसमें डाला हैं जों कि मैंप bene बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है इसमें से यह नूडल्स हमारे बन के तयार है यह हमारी नूडल्स बन के तयार है अवल्ग आई है ओर रही है